हेई हैई गाईज वोडम्टी यिट्वब तो आज की इस वीडियो के अंदर हम create करने वाले हैं एक प्रोग्राम को तो बिसिकली यह प्रोग्राम है क्या पहले मैं आपको वह बता दूं तो यह प्रोग्राम है write a program to reverse a given number हमारे पास कोई भी नंबर दिया होगा for example, हमारे पास दिया होगा 9, 8, 7, 6, 5, 4 तो हमें क्या करना है इस नंबर का उल्टा कर देना है तो हमें क्या करना है हमें इसका reverse करना है तो हमारे पास result आना चाहिए 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो जो भी given number होगा हमारे पास C++, आप इस program को किसी और language के थ्रू भी बिना सकते हो JavaScript के थ्रू, या फिर Java के थ्रू, या C के थ्रू, ओके या आपकी मर्जी आप कोई भी language का use कर सकते हो, ओके logic same रहेगा, ओके, जैसा logic मैं यहाँ पर बताऊंगा, जो जो चीज़े यहाँ पर वही चीज़े उन languages के अंदर होंगी, बस फर्क इतना होता है कि syntax change होगा, ओके, तो यहाँ पर मैं use कर रहा हूँ C++, इस program के लिए आप कोई और language को भी use कर सकते हो, ओके, पर logic जो है, same रहेगा हर language के लिए तो चलिए, स्टार्ट करते हैं बनाना हमारा program, जो की है, write a program to reverse a given number, okay, given number का reverse करना हमको, okay और जिन लोगों को C++ सीखनी हैं, वो मेरे tutorials को follow कर सकते हैं, okay और साथी साथ, blog के अंदर आपको सारी की सारी post मिल जाएंगी, जितने भी program मैं यहाँ पर करता हूँ, videos के अंदर वो सारे के सारे मेरे blog के अंदर available है, तो मेरा blog आप चेक कर सकते हो वोहाँ पर आपको सारे की सारे program मिल जाएंगे description में मेरे channel और playlist और blog की link आपको मिल जाएगी, okay तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हमारे program को बनाना, तो यहाँ पर मैं यूज करूँँगा devc++, okay so बल्कूल new file create करेंगे, तो सब्सक्राइब हम logic को सीखेंगे, इसका logic है, प्रोग्राम के पीछे logic है basically, उसको clear करेंगे, उसके बाद हम implementation करेंगे, programming language में किसी भी programming language में आप कर सकते हो, okay तो सब्सक्राइब पहले तो basic structure लिख देते हैं, हमारी C++ का, तो header file लगा देंगे, उसके बाद standard library, std, okay उसके बाद main function, curly braces, okay और इन curly braces के अंदर आएगी, हमारी सारी की सारी coding, okay और उपर जैसे एक comment भी लिख देता हूँ, ताकि पता लग जाए कि कौन सा program basically हम कर रहे हैं, okay so इस program का नाम copy कर लिया और यहां पर paste कर लिया, तो program है write a program to reverse a given number तो कोई भी number user डालेगा, हमको उसका उल्टा कर देना है, तो यह हमारा program होगा basically, okay अब समझते हैं किस तरह से यह चीज complete होगी, किस तरह से इस चीज को हम बना सकते हैं basically, okay तो सबसे पहले तो एक variable होगा हमारे पास, okay n नाम का, okay, जिसके अंदर कौन value डालेगा, user value डालेगा, okay user की मरज़े होगी, वो कोई भी value यहां पर डाल सकते हैं हमारा काम है, उस value को reverse करना, for example, अगर हमारे पास user ने डाला, one, two, three, तो हमको इसका reverse करना है, और result आना चाहिए, three, two, one, okay, तो हमारे पास एक variable होगा, n, जो की hold करेगा हमारी value को, जो user type करेगा और जिसको user reverse करना चाहता है, okay, और इसके बाद हमें एक और variable चाहिए, temp डाम का, यानि temp मतलब temporary value, okay, कुछ हमारे program को जो है, बहुत काम होगा हमारे variable के साथ, जो main variable है, okay, इसके साथ कुछ mathematical expression हमें करने है, इस n variable के साथ, जो की contain करता है हमारी original value को, तो हम नहीं चाहते हमारी original value खराब हो जाए, तो हम यसी के लिए क्या कर देंगे, हमारी original value को store करवा देंगे, temp के अंदर, तो हमारे जो original value है, n के अंदर save रहेगी, और temp के अंदर भी हमें हमारी original value मिल जाएगी जिसके अंदर हम सारे के सारे mathematical formulas का implementation कर सकते हैं, तो सारी working हम करेंगे, हमारे temp variable के अंदर, और original value रहेगी, n वैसी की वैसी, उसके बाद आता है हमारा main काम, एक और चीज़ हमें चाहिए एक और variable जिसका नाम है, rev या आप इसको बोल सकते हो, reverse variable reverse नाम का variable चाहिए हमें, या किसी भी नाम का, और इसको हम क्या कर देंगे, value lot 0 कर देंगे, तो यह 3 variable हमें चाहिए, सबसे पहले आ गया हमारे पास कौन सा variable, n जो की store करेगा original value, फिरा गया temp जो की store करेगा temporary n value, जो value n के अंदर होगी वो भी temp के अंदर होगी और इसके बाद हमें चाहिए एक और variable जो की है rev नाम का यानकी reverse जो भी number reverse कराएंगे हम वो इसके अंदर store होगा और इसकी value हम क्या देंगे शुरुवात में ही 0 दे देंगे बस इतना सा काम हमें करना ये 3 variable बनाने है उसके बाद आते हैं सारे के सारे mathematical expressions यहां पर लगेंगे तो वो मैं यहां पर type कर देता हूँ सबसे पहले क्या होगा rev होगा हमारे पास rev variable लेंगे और उसको equal to कर देंगे हम rev के ही उसी के equal to करेंगे और उसको हम into कर देंगे multiply कर देंगे 10 के साथ में 10 के साथ उसको multiply कर देंगे second line होगी हमारे पास rev के लिए rev लेंगे हम और उसको equal to कर देंगे rev के और उसको plus कर देंगे हम किसके साथ जो भी temporary value है जो भी temporary value है जो हमने temp के अंदर store करवाई है यानि कि हमारी जो original value है उसको हमने temp के अंदर store करवाई था तो हम temp लेंगे और उसके बाद उसका क्या कर देंगे modulus निगाल देंगे via 10 10 के साथ उसके बाद जो है हमारी third line है जो की use-free condition चेक करने के लिए temp के और वो divide होगी हर बार किस के साथ 10 के साथ और ये सारा का सारा formula होगा किस के अंदर loop के अंदर हम यहाँ पर while loop का use करेंगे so while loop लगेगी हमारे पास while और ये कब तक चलेगी जब तक जो हमारा temp है ये जो temp है temp not equal to 0 आ जाता है यानि कि जब तक ये not equal to 0 नहीं आता जब तक temp के अंदर 0 नहीं आता तब तक ये चलता ही रहेगा जब temp के अंदर 0 value आ जाएगी इस वाले temp के अंदर 0 value आ जाएगी तो ये loop जो है खुद stop हो जाएगी हड़ जाएगी तो बस इन अजब प्रोग्राम है अब इसको implement करते हैं तो चलिए C++ में implement करते हैं working इसकी आपको पता लग जाएगी जैसे कि मैंने यहाँ पर basically लिखा हुआ है ये जितना भी formula है आप इसको calculator में एक एक value को type करके देखेगा हर variable के अंदर आपको पता लग जाएगा किस तरह से ये basically काम कर रहा है mathematical formula अगर आप जानना चाहते हैं कि किस तरह से एक काम कर रहा है तो आप मेरी previous video देख सकते हैं जिसके अंदर मैंने बताया था कि ये किस तरह से काम करता है उसकी description में link देदूँगा या आप मेरी चैनल में जाके देख सकते हैं या playlist में तो अब जादा बात ना करते हुए create करते हैं हमारे इस program को जिसकी मतद से हम reverse कर देंगे किसी भी number का तो हम यहाप लिखेंगे int हमें चाहिए एक original value जो की n के अंदर store होगी उसके पाद चाहिए हमें एक reverse variable जिसके अंदर हमारी reversed value store होगी और इसको हम allot कर देंगे zero value फिलाल के लिए और उसके पाद एक text यहाँ पर display कर देंगे enter a number which you want to reverse reverse तो user अब कोई भी number डाल देगा जो वो reverse करना चाता है और वो number कहां store होगा n के अंदर तो c in n n के अंदर हम वो value ले लेंगे और हमारा आधा program बन गया अगला काम है हम चाहते हैं कि जो हमारी n की value है वो किसमे store हो temp के अंदर store हो जाए तो हम क्या करेंगे temp नाम का variable create करेंगे हो गया अब next चीज़ जो है हमें ये पूरा का पूरा formula लिखना है जैसा कि यहाँ पे है same वैसा का वैसा ओके तो सबसे पहले एक while लूप लगाएंगे और इस पे लिख देंगे हम temp not equal to zero तो create करते हैं while और इसके इंदर condition होगी temp not equal to zero यानि कि जब तक चलेगा जब तक temp 0 नहीं हो जाता उसके बात हमारे जो mathematical formulas हैं वो चलेंगे तो पहला है rev equal to rev into 10 तो rev equal to rev into 10 अगली line है हमारे बास rev equal to rev plus temp modulus by 10 तो rev equal to rev plus temp modulus percentage के थ्रू निकलता है और division slash के थ्रू और यहां पे आप दिख दिखेंगे हम 10 और फिट temp equal to temp divided by 10 और हो गया और यह दिखेंगे temp equal to temp divided by 10 ओके यह भी लिख दिया तो formula सब कुछ हो गया जब यह program run करेगा ओके तो हमारी जो reverse value है जो उल्टी होके आ गई है वो rev variable के अंदर store हो जाएगी तो हमें किसको display करवाना है rev को display करवाना है तो so c out कर देते हैं हम हमारे rev को the reverse of reverse of किसका reverse करा रहे हम हमारी original value क्या है n तो हमारी जो original value है यहाँ पर n लिख देंगे the reverse of n, n के अंदर जो भी number होगा वो आ जाएगा is क्या rev जो हमारी original value है basically तो किस तरह से output आएगी हमारे पास वो मैं आपको पता देता हूँ हमारे पास लिखा वो आएगा the reverse of n यानि कि अगर हम 123 डालते है n के अंदर तो हमारे पास आएगा the reverse of 123 is 321 जो की store होगा किसमे राफ के अंदर तो सेफ किया प्रोग्राम को desktop पे blah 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 dot cpp save execute compare return तो देखते है काम कर रहा है की नहीं कर रहा और यहाँ पर लिख देंगे हम 123 और इसका reverse होना चाहिए 321 enter और इसका reverse है 321 और एक और नंबर टाइप करके देख लेते हैं यहां पर compile and run इसके अंदर डिख देते हैं हम 67567 enter तो इसका reverse होना चाहिए 76576 तो हमारा प्रोग्राम बिल्कुल सही से काम कर रहा है तो इस तरह से यह प्रोग्राम बनेगा अगर आपको इसकी वर्किंग जानी इस mathematical formula की तो calculator अपने हाथ में लीजिए और या फोन में calculator खोल दीजिए और इनके अंदर values दाना start कर दीजिए या फिर आप मेरी दूसरी वाली वीडियो देख सकते हैं जिसके अंदर मैंने इसकी working बताई है वहां से आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे कुछ चीज़ होंगा आपको ध्यान रखना है basically ध्यान रखेगा कि formula आप धंग से implement करे condition आप धंग से लगाए और एक और चीज़ का ध्यान यहां पर data type सिर्फ और सिफ int का use होगा okay float यह double और float का use नहीं करना है आपको इस चीज़ का ध्यान रखेगा अगर आप यहां पर float का use करते हो temp में okay अगर इसको data type आप temp देते हो तो आपको पता है float हम use कप करते हैं okay int को choose करना है आपको यहां पर okay make sure कि आप int को ही choose करें okay और फिर ही आपका program अच्छे से काम करेगा okay so thank you so much for watching this video please like share and subscribe कोई question हो तो आप comment section में पूसकते हो okay और सारक सारा code available है online okay और बहुत easy है यह program इसकी working जानने के लिए आप मेरी दूसरी वाली वीडियो देख सकते है इस mathematical formula की अगर आपको खुद इसकी working जाननी है तो calculator open कीजिए और calculator में put कीजिए values को और उसके बाद आपको result खुद पता लग जाएगा आपको पता लग जाएगा किस तरह से यह program काम करता है और जब भी आप इसको calculator में करो तो make sure अगर आपके पास decimal value आती है for example अगर calculator आपको बताता है 67.9 तो आपको 0.9 को नहीं लेना है next time आप 67 को लोगे क्यों विद्वास हमने integer data type का use किया है integer कभी भी point की value अपने पास नहीं रखता है okay to make sure इस चीज का भी ध्यान रखिएगा calculation करते टाइम अपने calculator में so thank you so much for watching please like share and subscribe कोई question नहीं तो comment section पूछ सकते हो bye bye take care see ya झाल